नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TARGET with alok online institute में। एक बार फिर से आप के सामने उपस्थित हूँ एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर, जिस प्रकार से हम लोग पढ़ रहे हैं एसएससी एमटीएस बैच के अंतर्गत। इस टॉपिक का नाम क्या है? तो इस टॉपिक का नाम है भारत के खनिज संसाधन। तो आज जो मेरी आपसे बातचीत हो रही है वह हो रही है भारत के खनिजों को लेकर। अधिकांशतः एसएससी यहाँ से प्रश्न बनाता है भारत के खनिजों से संबंधित, और जब आपकी परीक्षा होगी तब मैं आपको खनिजों से संबंधित कुछ आंकड़े भी बताऊंगा, क्योंकि कृषि और खनिज और परिवहन ये तीन ऐसे टॉपिक हैं, कृषि, खनिज और परिवहन, जिसमें करंट का रोल रहता है। कौन से राज्य से खनिजों के कौन से निक्षेप मिल रहा है या वर्तमान समय में कौन सा राज्य कोयले का उत्पादन ज़्यादा कर रहा है। तो अभी जो आंकड़ा है एक बार हम अभी इसको देख लेते हैं, और जब आपका एग्जाम का समय होगा उस समय फिर से मैं एक बार इस आंकड़े को आपको रिवाइज कराऊंगा। अगर किसी भी प्रकार का कोई चेंज रहेगा, किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन रहेगा तो आराम से हम उसको कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम खनिजों की बात करते हैं तो भारत में पाए जाने वाले खनिजों को हम लोगों ने तीन भागों में बांटा है। एक ऐसे खनिज हैं जिनका उपयोग हम ईंधन के तौर पर करते हैं, तो उन खनिजों को हम ईंधन खनिज कहते हैं। और ईंधन खनिज जो होते हैं उनमें जीव जंतुओं के अवसादों के द्वारा या जीव जंतुओं के अवशेष जो हैं उनके द्वारा ईंधन खनिज का निर्माण होता है। इसलिए ईंधन खनिज को हम जीवाश्म खनिज के नाम से भी जानते हैं। इसलिए ईंधन खनिज को क्या नाम दे दिया गया? ईंधन खनिज को नाम दे दिया गया जीवाश्म खनिज। ठीक है, तो यहाँ पर आपके लिए पहले से कुछ मैंने तैयारी की है, ये देखिएगा। चाहे तो हम खनिज संसाधन कहें या इसी को लिखा हुआ कहीं कहीं पर आपको मिलता है प्राकृतिक संपदा, या तो खनिज संसाधन कहिएगा या फिर क्या लिखा मिलेगा, या फिर लिखा मिलेगा प्राकृतिक संपदा। तो देखिएगा, अगर खनिज संसाधन या प्राकृतिक संपदा का अगर हम वर्गीकरण करते हैं तो तीन भागों में हमने इसको विभाजित किया है। कौन कौन से तीन भाग हैं? एक है आपका ईंधन खनिज। ईंधन खनिज को हम जीवाश्म खनिज भी कहते हैं। तो ऐसे खनिज जिनमें जीव जंतुओं के अवशेष पाए जा रहे हैं या ऐसे खनिज जिन जिनमें जीव जंतुओं के कोई अवसाद पाए जा रहे हैं और इनका उपयोग हम ईंधन के तौर पर कर रहे हैं, तो ऐसे खनिजों को हम जीवाश्म खनिज या ईंधन खनिज के नाम से जानते हैं। कौन-कौन से खनिज इसके अंतर्गत? इसके अंतर्गत आपका कोयला शामिल है, पेट्रोलियम है और साथ ही साथ प्राकृतिक गैस है। तो कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस किसके अंतर्गत आते हैं? कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस ईंधन खनिज है। इन्हीं को हम क्या कहते हैं? इन्हीं को हम जीवाश्म खनिज भी कहते हैं। ठीक है, उसके बाद एक खनिज होते हैं धात्विक खनिज। तो धात्विक खनिजों के नाम से ही पता चल रहा है, धा से धातु और दा से धात्विक।
याद रखना कि धात्विक खनिज ऐसे खनिज जिनमें धातु का अंश हो, ऐसे खनिज जिनमें धातु का अंश पाया जा रहा है, उन खनिजों को हम धात्विक खनिज कहते हैं। अब इन धात्विक खनिजों को दो भागों में विभाजित कर दिया गया। एक ऐसे खनिज हैं जिनमें क्या है, लोहे का अंश पाया जा रहा है, उन्हें नाम दे दिया गया लोहांश धात्विक खनिज। और कुछ ऐसे भी खनिज हैं जिनमें लोहे का अंश नहीं पाया जाता है, उन्हें नाम दे दिया गया अलोहांश धात्विक खनिज, जैसे सोना, जैसे चांदी, जैसे पारा, सीसा, जस्ता। तो आप देखिएगा ये जो भी मैंने नाम लिए हैं, मुख्य है यहाँ पर सोना। हाँ, हर एक कोई जानता होगा, मैं भी देखो ये सोने के रिंग पहने हुआ हूं, तो इस इस सोने की रिंग में किसी भी प्रकार का कोई लोहे का अंश नहीं है, इस सोने की रिंग में कोई भी लोहे का अंश नहीं है। तो ये कौन सा, ये धातु तो है, लो सॉरी ये सोना धातु तो है, लेकिन इसमें लोहे का अंश नहीं है, इसलिए इसे हम अलोहांश खनिज कहेंगे। नाम से ही समझ में आ रहा है, धात्विक खनिजों में लोहांश खनिज, लोहा, मैग्नीज, टंगस्टन, क्रोमियम, टिन पाया जाता है। लोहांश खनिज जिनमें लोहे का अंश पाया जाए। अलोहांश खनिज जिनमें लोहे का अंश नहीं पाया जाता है, सोना है, चांदी है, कॉपर है, सीसा है, जस्ता है। तो ये सभी क्या है, ये सभी आपके अलोहांश खनिज। ये सभी आपके कौन से खनिज हो जाते हैं, तो यह सभी आपके हो जाते हैं अलोहांश खनिज। याद रखिएगा कौन से खनिज हो जाते हैं, तो ये सभी हो जाते हैं आपके अलोहांश खनिज। अब एक खनिज है अधात्विक खनिज, तो ऐसे खनिज जिनमें धातु नहीं पाई जा रही है, ऐसे खनिज जिनमें धातु नहीं पाई जाती है उन्हें हम अधात्विक खनिज कहते हैं। ऐसे खनिज जिनमें धातु का अंश ना हो, जैसे चूना पत्थर है, जैसे बालू का पत्थर है, जैसे जिप्सम है, हीरा है, अभ्रक है, तो यह सभी कैसे खनिज हो जाएंगे, यह सभी आपके हो जाएंगे अधात्विक खनिज। कौन से खनिज हो जाएंगे, तो यह सभी आपके हो जाएंगे अधात्विक खनिज। बोलो, इतनी बात समझ में आई? तो जल्दी से इसको बना लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। <coughs> ठीक है, तो ये पहले से की हुई तैयारी है, ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसको लिखने में, तो पहले आप इसको बना लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, यहाँ से सीधे मैं साइड में खड़ा हूँ, बातें कर रहा हूँ, आप लोग लिखिएगा। यहाँ से एग्जामिनर आपसे सीधे सीधे प्रश्न पूछेगा धात्विक खनिजों के अंतर्गत, सबसे ज्यादा यही से आपको चार ऑप्शन दे देगा। अभी देखिएगा, एक परीक्षा हुई थी हाल में, उस परीक्षा का और आपकी परीक्षा का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मैं केवल प्रश्नों की प्रवृत्ति बता रहा हूँ। एक परीक्षा हुई, ठीक है, उस परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से अधात्विक खनिज कौन सा है। ऑप्शन थे, ऑप्शन थे क्रोमियम, ठीक है, अधात्विक पूछा है अच्छे समय, उसमें था एक था क्रोमियम, मैं अधात्विक बार बार कह रहा हूं, अधात्विक जिनमें धातु नहीं पाई जाती है। एक ऑप्शन था क्रोमियम, एक ऑप्शन था पीतल, एक ऑप्शन था पारा और एक ऑप्शन था अभ्रक। अभ्रक जिसको माइका कहते हैं, वो किसके अंतर्गत आ जाएगा? अधात्विक खनिज के अंतर्गत आ जाएगा। तो ऐसे खनिज जिनमें धातु नहीं पाई जा रही है उन्हें हम क्या कहेंगे? अधात्विक खनिज कहेंगे। ठीक है, चलेगा। तो मैं ईंधन खनिज पढ़ाना प्रारंभ करता हूं। सबसे पहले ईंधन खनिज मैंने लिखा है। आज के सेशन में हम लोग प्रयास करेंगे कि पूरा ईंधन खनिज आपका हो जाए। हमेशा याद रखिएगा, ईंधन खनिज जो होता है, ईंधन खनिज जो होता है, अच्छे समझिएगा, ईंधन खनिज के बारे में याद रखिएगा कि ईंधन खनिज जो होगा वह गोंडवाना काल की चट्टानों से मिलता है। गोंडवाना, गोंडवाना क्रम की चट्टानों से प्राप्ति होती है। गोंडवाना क्रम की चट्टान से प्राप्ति, किससे प्राप्ति होती है? तो इनकी प्राप्ति हमेशा याद रखिएगा गोंडवाना क्रम की चट्टानों से होती है। धात्विक खनिजों के लिए हमेशा याद रखिएगा कि एक चट्टानें पाई गई कर्नाटक के क्षेत्र में जिनका नाम है धारवाड़ चट्टान। तो धात्विक खनिज धा से धातु, धा से धारवाड़, धारवाड़ क्रम की चट्टानों से प्राप्ति होती है। किन चट्टानों से प्राप्ति होती है? धारवाड़ क्रम के चट्टानों से। और अधात्विक खनिज, अधात्विक खनिज आपको सामान्यतः विंध्याचल पर्वत के आसपास के क्षेत्रों में एक चट्टानें पाई गई जिनका नाम था विंध्यन क्रम की चट्टान। जिनका क्या नाम था? जिनका नाम था विंध्यन क्रम की चट्टान है। तो अधात्विक खनिज जो है वह विंध्यन क्रम की चट्टानों में पाए जाते हैं। विंध्यन क्रम की चट्टान है, विंध्यन क्रम की चट्टानों से किसकी प्राप्ति होती है? विंध्यन क्रम की चट्टानों से अधात्विक खनिजों की प्राप्ति होती है। किसकी प्राप्ति होती है? अधात्विक खनिजों की प्राप्ति होती है विंध्यन क्रम की चट्टानों से। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। चलो अब मैं एक एक से चलता हूं। देखो सबसे पहले कोयला है। अब आप कहेंगे सर आपने तो लिखा है अभी कि को, कोयला गोंडवाना क्रम की चट्टानों से। गोंडवाना अगर आपको याद होगा, जब मैंने ज्योग्राफी पढ़ाना आपको प्रारंभ किया था, मैंने बताया था कि जब सभी महाद्वीप आपस में जुड़े हुए थे तो उसको हम क्या कहते थे? पेंजिया। पेंजिया के उत्तर वाले भाग को हमने नाम दे दिया अंगारा लैंड और दक्षिण वाले भाग को हमने नाम दे दिया था गोंडवाना लैंड। तो गोंडवाना काल, गोंडवाना चट्टानों का जो समूह है वो कोयला के लिए तो जाना ही जाता है, ईंधन के लिए, लेकिन अगर जो मैग्मा की उत्पत्ति के आधार पर जो तीन प्रकार की चट्टानें बनती हैं, तीन प्रकार की जो सेल क्रम बनते हैं, आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित, तो अगर आपसे पूछा जाए कि वह कौन सी चट्टानें हैं जिनसे ईंधन खनिज मिलता है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, तो आप बताएंगे अवसादी। गोंडवाना क्रम के अंतर्गत अवसादी चट्टानों से प्राप्ति होती है कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की। ठीक है, देखो तो कोयला जिसको इंग्लिश में हम कोल कहते हैं, अवसादी चट्टानों से क्या होती है? कोयले की प्राप्ति अवसादी चट्टानों से होती है और कोयले को ब्लैक गोल्ड की संज्ञा दी जाती है, काला सोने की संज्ञा दी जाती है। कोयला जो होता है कार्बन इसमें पाई जाती है और जिस कोयले में जितनी अधिक कार्बन की मात्रा होगी उसकी जलने की क्षमता, ज्वलनशीलता का मतलब, ज्वलनशीलता का मतलब है जलने की क्षमता। ज्वलनशीलता का मतलब क्या है? ज्वलनशीलता का मतलब है जलने की क्षमता। तो जिस कोयले में जितना अधिक कार्बन पाया जाएगा उस कोयले की जलने की क्षमता उतनी अधिक होगी। और जो कोयला जितने अच्छे प्रकार से जलेगा, जो कोयला जितने अच्छे प्रकार से जलेगा वह उतना कम धुआँ देगा। तो हम यहाँ पर इक्वेशन बना दिए कि कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध होता है ज्वलनशीलता का, और ज्वलनशीलता का विपरीत संबंध होता है एक बटे धुआँ की मात्रा से। यदि हम कहते हैं कि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा अधिक है तो कहेंगे कि उसमें जल, उसकी जलने की क्षमता अधिक है, उसकी ज्वलनशीलता हम कहेंगे अधिक है। हम कहें कि किसी जिस जिस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिक है उसकी जलने की क्षमता अधिक है, और अगर हम कहें कि अगर किसी कोयले की ज्वलनशीलता कम है तो आप कहेंगे कि सर उसकी धुआँ में धुआँ की मात्रा अधिक होगी। जाहिर सी बात है, आपके पास एक कोयला है, अगर वो अच्छे से नहीं जल रहा है तो वो धुआँ ज्यादा देगा, और अगर वो अच्छे प्रकार से जल रहा है तो वो तो वो क्या कहेंगे, ज्वलनशीलता अधिक होगी, ऊष्मा में अधिक देगा। तो विपरीत संबंध है। अब इसी पूरे को और एक इक्वेशन और है कि कार्बन की मात्रा के आधार पर ही हम निर्धारण करते हैं कि कौन सा कोयला अच्छे प्रकार का है और कौन सा कोयला खराब प्रकार का है। तो यहाँ पर लिखा है कि कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध है गुणवत्ता से। कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध है किससे? कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध है गुणवत्ता से कि कौन से कोयले में किस प्रकार की गुणवत्ता पाई जा रही है, कौन सा कोयला उच्च प्रकार का है, कौन सा कोयला निम्न प्रकार का। अब यहाँ से अगर इन दोनों इक्वेशन को मिला दिया जाए तो एक और नई इक्वेशन बन जाएगी। इन दोनों इक्वेशन को मिला दिया जाए तो एक नई इक्वेशन बना देंगे हम, और यही इक्वेशन अंततः आपको याद रखनी है। इक्वेशन क्या है? इक्वेशन यह है कि कार्बन की मात्रा जो होती है, कार्बन की मात्रा, इसका सीधा संबंध होता है ज्वलनशीलता से। कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध होता है किससे? कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध होता है ज्वलनशीलता से। किससे? ज्वलनशीलता। कार्बन की मात्रा का सीधा संबंध होता है ज्वलनशीलता से, और ज्वलनशीलता का विपरीत संबंध होता है एक बटे धुआँ की मात्रा से, एक बटे धुआँ की मात्रा।
है ना, यानी विपरीत। तो इसको सबसे पहले तो मैं एक बॉक्स में बंद कर देता हूं। अब इसको आपको समझाता हूं, जो मैंने अभी समझाया था वही है ये, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको समझाता हूं। इसका मतलब यह है कि यदि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा अधिक है तो उसकी ज्वलनशीलता अधिक है। यदि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा अधिक है तो उसकी ज्वलनशीलता अधिक है, और यदि किसी कार्बन, यदि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा अधिक है तो उसकी ज्वलनशीलता अधिक है, और ज्वलनशीलता अगर उसकी अधिक है तो जाहिर सी बात है उसमें धुआं की मात्रा कम निकलेगी। उससे जाहिर सी बात है उससे धुआं की मात्रा क्या होगी, उससे धुआं की मात्रा कम निकलेगी, ठीक है। इसको विपरीत सोचिएगा, आप इसी बात को विपरीत सोचने का प्रयास कीजिएगा। यदि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा कम है, यदि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा कम है तो आप कहेंगे सर उसकी ज्वलनशीलता कम होगी, तो आप कहेंगे सर उसकी ज्वलनशीलता कम होगी, और अगर उसकी ज्वलनशील, ज्वलनशीलता कम है तो उसकी धुएं की मात्रा, उससे निकलने वाले धुएं की मात्रा अधिक होगी, उससे निकलने वाले धुएं की मात्रा क्या हो जाएगी, उससे निकलने वाले धुएं की मात्रा अधिक हो जाएगी। बोलो बात समझ में आई? बोलो जल्दी से, ठीक है। तो याद रखना यह है क्वेश्चन, ठीक है। अब मैंने क्या बताया कि यदि किसी कोयले में कार्बन की मात्रा अधिक है तो कार्बन की मात्रा के आधार पर ही हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि उस कोयले की गुणवत्ता कैसी है, उस कोयले में कितना कार्बन है, कार्बन के आधार पर ही हम उसकी गुणवत्ता का मापन करते हैं, ठीक है। कोयले के प्रकार की बात करते हैं तो कोयला चार प्रकार का होता है। यहाँ पर लिखा है कोयला कितने प्रकार का होता है, तो आप कहेंगे सर कोयला चार प्रकार का होता है। मैंने लिख रखा है कोयले के प्रकार एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स, लिग्नाइट और पीट। कोयला कितने प्रकार का होता है, तो कोयला चार प्रकार का होता है। एंथ्रासाइट है, बिटुमिन्स है, लिग्नाइट है और पीट है। एंथ्रासाइट कोयला जो है इसमें कार्बन की मात्रा 90 से पंचानवे प्रतिशत होती है। एंथ्रासाइट कोयला जो है इसमें कार्बन की मात्रा 90 से कितनी होती है, 90 से पंचानवे प्रतिशत होती है। बिटुमिन्स कोयला जो होता है इसमें कार्बन की मात्रा सत्तर, सॉरी, इसमें कार्बन की मात्रा लगभग 60 से 70 प्रतिशत होती है। लगभग 60 से कितना, 60 से 70 प्रतिशत होती है। लिग्नाइट कोयला जो होता है इसमें कार्बन की मात्रा 50 से 55 प्रतिशत होती है और पीट कोयला इसमें कार्बन की मात्रा कितनी होती है, तो लगभग 30। मैंने क्या बताया कि जिस कोयले में कार्बन की मात्रा अच्छी है उसकी गुणवत्ता उतनी अच्छी होगी और जिस कोयले में कार्बन की मात्रा जितनी कम है उसकी गुणवत्ता उतनी कम होगी। तो यहां देखिएगा एंथ्रासाइट कोयले से जैसे जैसे आप यहां से एंथ्रासाइट से बिटुमिन्स, बिटुमिन से लिग्नाइट, लिग्नाइट से पीट की ओर जाएंगे तो इसकी गुणवत्ता में क्या आती है, इसकी गुणवत्ता में कमी आएगी।
कोयले की गुणवत्ता में क्या आएगी? तो याद रखिएगा, कोयले की गुणवत्ता में कमी आती है। कोयले की गुणवत्ता में क्या आती है? कोयले की गुणवत्ता में कमी आती है। कोयले की गुणवत्ता में क्या आएगी? कमी आएगी। कोयले की गुणवत्ता में कमी क्यों आ रही है? क्योंकि कार्बन की मात्रा में क्या आ रही है? कमी आ रही है। तो यहाँ पर मैंने लिखा है कि एंथ्रासाइट से बिटुमिन से कोयला, बिटुमिन से लिग्नाइट और लिग्नाइट से पीट की ओर जाएँगे तो कार्बन की मात्रा में कमी आएगी और कार्बन की मात्रा में कमी आने के साथ साथ गुणवत्ता की मात्रा में गुणवत्ता भी कम होगी। तो इसका मतलब ये है कि जो पीट कोयला है, ये सबसे घटिया किस्म का कोयला है। अब घटिया शब्द थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, इसलिए लिख दिया सबसे निम्न प्रकार का कोयला। सबसे निम्न कोयला है, सबसे निम्न प्रकार का कोयला। निम्न का मतलब कोई है नहीं, तो निम्न प्रकार का मतलब सबसे घटिया किस्म का कोयला है, सबसे निम्न प्रकार का कोयला है कौन सा? तो आप कहेंगे पीट। और एंथ्रासाइट के बारे में याद रखिएगा, ये सर्वोच्च प्रकार का कोयला है। यह किस प्रकार का कोयला है? तो यह याद रखिएगा, यह आपका सर्वोच्च प्रकार का कोयला है, सर्वोच्च प्रकार का कोयला। ठीक है, सर्वोच्च प्रकार के कोयले का मतलब है कि इसकी गुणवत्ता सबसे अच्छी है। सर्वोच्च प्रकार के कोयले का मतलब क्या है कि इसकी गुणवत्ता जो है, इसकी गुणवत्ता सबसे अच्छी है। ठीक है, अब अगर यहां से एंथ्रासाइट से पीट की ओर जा रहे हैं, कार्बन की मात्रा कम हो रही है तो ज्वलनशीलता भी कम होगी, और ज्वलनशीलता कम हो रही है तो धुआं की मात्रा में क्या होगी? धुआं की मात्रा में वृद्धि होगी। समझ पा रहे हैं मेरी बात? क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो इसको बना लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसको बनाइएगा, फिर आगे बढ़ते हैं। इसको बना लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, चलिए अब देखिएगा, एक एक से अभी कोयले के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले यहां पर देखो, अगर आपसे पूछा जाए कि वह कौन सा राज्य है जहां पर कोयले का उत्पादन सबसे ज्यादा हो रहा है और वह कौन सा राज्य है जहां पर कोयले के भंडार सबसे अधिक है। उत्पादन और भंडार में अंतर है। उत्पादन का मतलब है, अब पहले भंडार समझिएगा। भंडार का मतलब है कि किस राज्य में कितनी अधिक मात्रा में कोयला पाया जा रहा है। अब कोयला सबसे ज्यादा कहां पर भंडार है? छत्तीसगढ़ में। लेकिन छत्तीसगढ़ में जो कोयला पाया जा रहा है, या तो वह अच्छे प्रकार का नहीं है, या उस कोयले को निकालने में कोई समस्या हो रही है। या तो वह अच्छे प्रकार का नहीं है, या फिर उस कोयले को निकालने में कुछ समस्याएं उत्पन्न हो रही है, इसलिए तो यहाँ का केवल भंडार है। जबकि झारखंड में, झारखंड भंडार के मामले में दूसरे नंबर पर है, लेकिन यहां से कोयला अच्छे से निकाला जा रहा है, जल्दी से निकल आ रहा है, है ना। यहां पर भी कोयला है, यहां पर भी कोयला है, झारखंड में भी छत्तीसगढ़, लेकिन छत्तीसगढ़ से कोयले निकालने में थोड़ी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, इसलिए यहाँ का उत्पादन कम है और झारखंड का उत्पादन अधिक है। मतलब ऐसा नहीं है कि कमी हो, आ, का, मतलब निकालने में कुछ समस्या है। एक समझाने का मेरा तरीका है कि उत्पादन किसे कहते हैं और भंडारण किसे कहते हैं। ठीक है, आपके पास, मैं कह रहा हूं आपके पास 100 एकड़ जमीन है और किसी व्यक्ति के पास 50 एकड़ जमीन है। जितना आप 100 एकड़ से उत्पादन कर रहे हैं वो व्यक्ति उतना 50 एकड़ से उत्पादन कर ले रहा है। तो मैं कहूंगा कि आप, आपके पास खेत, खेत तो बहुत है, यानी आपके पास भंडार तो बहुत है, लेकिन उसकी प्रोडक्टिविटी, उसकी उत्पादन क्षमता कम है। वहीं दूसरे व्यक्ति के पास खेत का आकार छोटा है, लेकिन वो फसलों का उत्पादन अधिक कर रहा है, उसकी उत्पादन दर अधिक है। इस प्रकार से समझिएगा। ठीक है, अब एक एक से कोयला के बारे में समझते हैं, एक एक से कोयला के बारे में समझते हैं कि कौन सा कोयला कहां पाया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर समझिएगा, चलेगा, यहां पर समझने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले अगर हम एंथ्रासाइट कोयले की बात करते हैं, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं किसकी, एंथ्रासाइट कोयला। सबसे पहले एंथ्रासाइट कोयले की बात करते हैं। ये बात मैंने बताई दी है, एक के सबसे अच्छे प्रकार का कोयला होता है, सर्वोत्तम प्रकार का कोयला होता है। याद इसमें केवल एक पॉइंट रखना है, भारत में इसकी प्राप्ति केवल, भारत में इसके भंडार, भारत में इसके भंडार, इसके भंडार हिमालय क्षेत्र में है, हिमालयी क्षेत्र में है। भारत में इसके भंडार हिमालयी क्षेत्र में है। केवल जम्मू कश्मीर राज्य से इसकी प्राप्ति होती है, केवल जम्मू कश्मीर से, केवल जम्मू कश्मीर से, केवल जम्मू कश्मीर से इसकी प्राप्ति होती है। केवल जम्मू कश्मीर से क्या होती है, इसकी प्राप्ति होती है। कहाँ से प्राप्ति होती है, तो केवल इसकी जो प्राप्ति होती है वह केवल और केवल जम्मू कश्मीर से होती है। तो याद रखिएगा, इसकी प्राप्ति केवल और केवल जम्मू कश्मीर से होती है। ठीक है, डन है बात, बताओ बात डन है? हाँ, आगे बढ़े, चलो। एंथ्रासाइट के बाद दूसरा कोयला है जिसका नाम है बिटुमिनस कोयला। एंथ्रासाइट के बाद जो दूसरा कोयला है, इस कोयले का नाम क्या है? इस कोयले का नाम है बिटुमिनस कोयला। कौन सा कोयला है? तो इस कोयले का नाम है आपका बिटुमिनस कोयला। ठीक है, बिटुमिनस कोयला भारत में सर्वाधिक भंडार, भारत में सर्वाधिक भंडार बिटुमिनस कोयला के ही है। सर्वाधिक भंडार बिटुमिनस कोयला के ही है। तो भारत में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा बिटुमिनस कोयला पाया जाता है? भारत में सर्वाधिक भंडार बिटुमिनस कोयला के ही है।
भारत में सर्वाधिक भंडार किस कोयले के हैं? तो याद रखिएगा भारत में सर्वाधिक भंडार बिटुमिनस कोयला के ही है, ठीक है। उसके बाद तीसरा आता है लिग्नाइट कोयला। तीसरा जो कोयला है लिग्नाइट कोयला, लिग्नाइट, लिग्नाइट कोयला। तीसरा कोयला जो है, इस कोयले का नाम है लिग्नाइट कोयला। सबसे अच्छा, उससे कम अच्छा, उससे कम अच्छा, ठीक है। तो तृतीय प्रकार का कोयला है लिग्नाइट कोयला। और भारत में इसके भंडार, भारत में इसके भंडार, भारत में इसके भंडार, ठीक है, भारत में सर्वाधिक लिखते हैं, भारत में इसके सर्वाधिक भंडार, भारत में इसके सर्वाधिक भंडार, भारत में इसके सर्वाधिक भंडार तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी में पाए जाते हैं। तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी, तमिलनाडु के कहाँ पर? तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक भंडार इसके तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी में पाए जाते हैं, यह भी आपको याद रखना। इसके सर्वाधिक भंडार कहाँ पाए जाएंगे? तो इसके सर्वाधिक भंडार तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी में पाए जाते हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलो पीट कोयले की बात करते हैं, जो कि सबसे निम्न प्रकार का, सबसे घटिया किस्म का कोयला होता है। तो उसके बारे में आपको क्या याद रखना है? उसके बारे में आपको यह याद रखना है कि जो पीट कोयला होता है ये भारत के लगभग हर एक क्षेत्रों में पाया जाता है। जहाँ पर लंबे समय से पानी एकत्रित है, जो दलदल क्षेत्र है, वहाँ पर यह अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। चलिए अब देखिएगा, अब मैंने आपको ये पढ़ा दिया कि कौन से, कौन कौन से राज्य हैं जहां से कोयला मिलता है। अब आपसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लेगा, जैसे मैंने कहा कि झारखंड से कोयला की प्राप्ति होती है, तो आपसे वो क्वेश्चन पूछ लेगा कि झारखंड के किस क्षेत्र से कोयला की प्राप्ति होती है। आपसे वह क्वेश्चन पूछ लेगा कि झारखंड के किस क्षेत्र से कोयला की प्राप्ति होती है, इस प्रकार का वो क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है। चलिए तो झारखंड में अगर बात करें तो झारखंड में एक स्थान झरिया है और एक स्थान धनबाद है। धनबाद के बारे में मैंने आपको पहले ही पढ़ा है कि धनबाद को भारत की कोयला नगरी कहते हैं। धनबाद शहर जो कि झारखंड में है, इसे भारत की कोयला नगरी कहा जाता है। तो एक साइड मैंने राज्य लिख रखे हैं और दूसरे साइड मैंने कोयला क्षेत्र कि कहाँ से किस प्रकार का कोयला मिलता है। तो झारखंड का कौन सा क्षेत्र है जहाँ से कोयला मिलता है, कौन से राज्य में कौन सा क्षेत्र? तो झारखंड में दो स्थान याद रखिएगा, झा से झरिया, झा से झारखंड, और एक धनबाद जो मैंने पहले भी आपको समझाया है, भारत की कोयला नगरी है।
उड़ीसा में एक जगह है मयूरभंज, उड़ीसा में एक स्थान है, इस स्थान का नाम क्या है? इस स्थान का नाम है मयूरभंज। उसके बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में कोरबा नामक स्थान है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं इसको इंग्लिश में लिख देता हूँ, कोरबा नाम बहुत प्रसिद्ध है, सुने भी होंगे। तो छत्तीसगढ़ के कोरबा नामक स्थान से कोयला प्राप्त होता है। मध्य प्रदेश में तीन स्थान है, जिसमें से जो सिंगरौली है ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, और ये मतलब इसके इसके नाम में भी थोड़ा सा कंफ्यूजन है, क्या है मैं समझाता हूँ। मध्य प्रदेश में एक स्थान है सीधी, और मध्य प्रदेश में एक स्थान है शहडोल, एक है सिंगरौली, और वही मैंने आंध्र प्रदेश तेलंगाना लिखा है। ये जो सिंगरैनी है ये पहले आंध्र प्रदेश में हुआ करता था, लेकिन वर्ष 2014 से जब से आंध्र प्रदेश से तेलंगाना राज्य पृथक हुआ है, तो यह सिंगरैनी जो है, जो सिंगरैनी का क्षेत्र है यह अब तेलंगाना में है, लेकिन कई सारी किताबों में अभी भी यह आंध्र प्रदेश लिखा है। और 2014 से मैंने कई सारे एग्जामों में देखा है कि क्वेश्चन पूछा गया है और एग्जामिनर ने इसका सही आंसर आंध्र प्रदेश ही माना है। तो आपको दोनों याद रखने हैं, आपको दोनों याद रखने हैं। अगर पूछा जाए कि सिंगरैनी कोयला क्षेत्र पाया जाता है, सिंगरैनी कोयला क्षेत्र कहाँ स्थित है, एक ऑप्शन आंध्र प्रदेश है, एक ऑप्शन तेलंगाना है, तो आप आंध्र प्रदेश लगाइएगा। आप क्या लगाइएगा? आंध्र प्रदेश। और ये राम के हवाले प्रश्न है, राम भरोसे बोलते हैं ना कि कुछ प्रश्न राम भरोसे होते हैं। अब एग्जामिनर की जो मर्जी है वो जो भी माने वो आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। वैसे तो सही रूप में पूछा जाए तो तेलंगाना में है, ठीक है। तो यह कुछ महत्वपूर्ण राज्य है जहां पर कोयला मिलता है और ये कुछ महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र है। सिंगरैनी और सिंगरौली में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। देखो सिंह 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 तो यहाँ पर ठीक है, सिंगरौली मध्य प्रदेश, सिंगरैनी आंध्र प्रदेश, इस प्रकार से याद रखिएगा। तो यह आपका कोयला से संबंधित बातें थी आपके एग्जाम में, इससे बाहर क्वेश्चन आपके नहीं बनेंगे। कोयला के बाद आती है हमारे पास पेट्रोल, और पेट्रोल के साथ साथ प्राकृतिक गैस। हमेशा याद रखिएगा कि जो पेट्रोल, जो प्राकृतिक गैस होती है, जो आपकी नेचुरल गैस होती है, प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस सदैव, प्राकृतिक गैस सदैव पेट्रोलियम के साथ ही पाई जाती है। प्राकृतिक गैस सदैव पेट्रोलियम के, पेट्रोलियम के साथ ही पाई जाती है, ठीक है, याद रखिएगा। मतलब इसका ये हो गया कि जिन क्षेत्रों से हमें पेट्रोलियम की प्राप्ति होगी उन्हीं क्षेत्रों से हमें प्राकृतिक गैस की भी प्राप्ति होगी। जिन क्षेत्रों से हमें पेट्रोलियम मिलेगा उन्हीं क्षेत्रों से प्राकृतिक गैस मिलेगी। मैंने लिखा है जो पेट्रोलियम होता है या हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है। अभी एक एग्जाम हुआ, उस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, चार ऑप्शन थे, एलपीजी, पेट्रोलियम और डीजल सबसे ज़्यादा ज्वलनशीलता किसकी होगी? सबसे ज़्यादा जलने की दर पेट्रोलियम की, क्योंकि पेट्रोलियम जो होता है वो हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है। हाइड्रोजन और कार्बन होती है 70% हाइड्रोजन और 30% कार्बन। और इस ब्रह्मांड में जितने भी ज्वलनशील पदार्थ हैं या ज्वलनशील गैसें हैं उनमें हाइड्रोजन सर्वाधिक ज्वलनशील है। आप लोग न्यूज में भी सुन रहे होंगे कि भविष्य में हाइड्रोजन से चलने वाले वाहन आएंगे, क्योंकि प्रदूषण कम उत्पन्न करते हैं और अच्छी ऊष्मा की प्राप्ति होती है, तेज गति से वाहन चलेंगे, कम हाइड्रोजन में लंबी दूरी तय कर सकते हैं, है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए इसी प्रकार का क्वेश्चन, पेट्रोलियम, डीजल, केरोसिन में सबसे ज्यादा तीव्रता किसकी होगी जलने की क्षमता, तो आप पेट्रोलियम की बताइएगा, क्योंकि पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है। हाइड्रोकार्बन में 70% हाइड्रोजन पाई जाती है, वहीं 30% क्या पाई जाती है, कार्बन, वहीं 30% कार्बन। इसलिए ये भी कहा जाता है कि हाइड्रोकार्बन, जैसे हम प्राकृतिक गैस यूज कर रहे हैं या पेट्रोलियम उपयोग कर रहे हैं, तो इनसे प्रदूषण भी कम फैलता है, क्योंकि कार्बन की मात्रा लगभग कम होती है, हाइड्रोजन की मात्रा अधिक होती है। बात समझ में आ गई। अब जहां जहां पर पेट्रोलियम मिलेगा वहीं वहीं पर हमें नेचुरल गैस की प्राप्ति होगी, प्राकृतिक गैस। तो भारत में अगर हम पेट्रोलियम की बात करते हैं तो भारत में पेट्रोलियम से संबंधित तीन क्षेत्र हैं। भारत में पेट्रोलियम के क्षेत्र, भारत के पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र कौन-कौन से पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है? भारत के पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र कौन-कौन से भारत में पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र हैं, ठीक है, कौन-कौन से भारत में पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है? तो तीन क्षेत्र याद रखिएगा। पहला असम का क्षेत्र है, पहला कौन सा क्षेत्र है? असम का क्षेत्र, ठीक है। तो सबसे पहले इसी को समझाता हूं मैं। पहला असम का क्षेत्र, असम में एक स्थान है माकूम। तो असम के माकूम में सर्वप्रथम, माकूम में सर्वप्रथम 1867 में, 1867 में भारत का पहला तेल का कुआं खोदा गया था। भारत का पहला तेल का कुआं, भारत का पहला तेल का कुआं खोदा गया। भारत का पहला तेल का कुआं खोदा गया। तो असम के माकूम में 1867 में भारत का पहला तेल का कुआं खोदा गया। उसके बाद असम में ही, उसके बाद असम में ही एक जगह है डिगबोई में, डिगबोई नाम सुने होंगे, असम के डिगबोई में ही, डिगबोई में 80 89 में 80 89 में दूसरा तेल का कुआँ खोदा गया। दूसरा तेल का कुआँ, भारत का दूसरा तेल का कुआँ खोदा गया। भारत का दूसरा तेल का कुआँ खोदा गया। भारत का दूसरा तेल का कुआँ खोदा गया 8089 में, कहाँ पर? डिगबोई में। 8089 में कहाँ पर खोदा गया? तो यह खोदा गया डिगबोई में, ठीक है। उसके बाद 1901 में ही, 1901 में जो डिगबोई नामक स्थान है, डिगबोई में 1901 में डिगबोई में भारत की पहली तेल रिफाइनरी, तेल परिशोधनशाला बोलते हैं, ठीक है, तेल रिफाइनरी बोलते हैं, ऑयल रिफाइनरी इंग्लिश में। ऐसा नहीं है कि धरातल से हमने तेल निकाला और तुरंत अपनी बाइक में या कार में डाल लिया, ऐसा नहीं होता है। उसको हम लोगों को क्या करना होता है, रिफाइन करना होता है। उसको क्या करना होता है, उसको रिफाइन करना होता है और रिफाइन करने के बाद ही, रिफाइन करने के बाद ही उसको हम क्या कर सकते हैं, उपयोग में ला सकते हैं। तो 1901 में डिगबोई में भारत की पहली, भारत की पहली तेल रिफाइनरी, भारत की पहली तेल रिफाइनरी, भारत की पहली तेल रिफाइनरी स्थापित की गई, स्थापित की गई थी, ठीक है। याद रखिएगा, वर्तमान समय में भारत में 24 तेल रिफाइनरियां हैं। वर्तमान में भारत में कितनी है? वर्तमान में भारत में, वर्तमान में भारत में 24 तेल रिफाइनरी है। कितनी है? 24, 24 तेल रिफाइनरी है। कितनी है? 24 तेल रिफाइनरी है, याद रखिएगा, ठीक है। तो असम के दो क्षेत्र अभी तक मैंने बताया, माकुम और डिगबोई। इनके अलावा असम में और भी क्षेत्र हैं जहां से खनिज तेल की प्राप्ति होती है। इनके अलावा असम के अन्य क्षेत्र कौन से हैं जहां से खनिज तेल की प्राप्ति होती है, यह इंपॉर्टेंट है और बार-बार एग्जामिनर ये आपसे पूछता है। और कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहां से खनिज तेल की प्राप्ति होती है? तो देखो, असम, असम का डिगबोई हो गया। डिगबोई के बाद अगर आपने हो सकता है एक नाम सुना हो, नुमालीगढ़, नाम सुने? नुमालीगढ़ हो गया। आपने एक नाम सुना होगा डिब्रूगढ़, असम में है डिब्रूगढ़। आप लोगों ने एक नाम सुना होगा गुवाहाटी, गुवाहाटी भी नाम सुना होगा। एक आपने नाम सुना होगा नाहरकटिया, नाहरकटिया, नाहरकटिया। एक आपने नाम सुना होगा नौगांव, नौगांव, ठीक है, नौगांव, ठीक है, नुमालीगढ़ लिख दिए।
ठीक है, सुरमा घाटी, यहीं पर एक घाटी है सुरमा घाटी। तो इतने क्षेत्र हैं जहाँ से असम में, जहाँ से खनिज तेल की प्राप्ति होती है। असम के यह क्षेत्र हैं और इन क्षेत्रों से किसकी प्राप्ति होती है? इन क्षेत्रों से प्राप्ति होती है खनिज तेल की। ठीक है, और मैंने आपको क्या बताया है कि जहाँ पर खनिज तेल होगा, खनिज तेल के साथ ही साथ क्या पाया जा रहा है? खनिज तेल जहाँ पर है, खनिज तेल के साथ ही साथ प्राकृतिक गैस भी पाई जाती है। तो खनिज तेल और प्राकृतिक गैस। वर्तमान में भारत में 24 तेल रिफाइनरी है। अगर मैं आपसे पूछूँ कि उत्तर प्रदेश के आप रहने वाले अगर हैं तो बताइएगा, उत्तर प्रदेश में एकमात्र तेल रिफाइनरी है, किसके अंतर्गत आती है, किस शहर में है, तो याद रखिएगा मथुरा में है, मथुरा तेल रिफाइनरी याद रखिएगा। ठीक है, तो मैंने लिखा है भारत के पेट्रोलियम क्षेत्र, भारत में तीन स्थानों से खनिज तेल यानी पेट्रोलियम की प्राप्ति होती है। और याद रखिएगा पेट्रोलियम के अंतर्गत तीनों है, ऐसा मत सोचिएगा पेट्रोलियम का मतलब पेट्रोल ना, ऐसा मत सोचिएगा। पेट्रोलियम का मतलब पेट्रोल, डीजल और केरोसिन। पेट्रोल, डीजल और केरोसिन होता है पेट्रोलियम का मतलब। ठीक है, तो पहली बात तो हो गई ये असम के माकू, सॉरी असम हो गया, पहला असम क्षेत्र है। दूसरा क्षेत्र जहाँ से खनिज तेल मिलता है तो दूसरा है गुजरात तेल क्षेत्र, जहाँ से खनिज तेल की प्राप्ति होती है। दूसरा क्षेत्र कौन सा है? गुजरात का तेल क्षेत्र, गुजरात तेल क्षेत्र। यहाँ पर कौन कौन से स्थान है जहाँ से खनिज तेल की प्राप्ति होती है? तो एक स्थान है यहाँ पर जिसका नाम है अंकलेश्वर। एक स्थान यहाँ पर है, इस स्थान का नाम क्या है? तो इस स्थान का नाम याद रखिएगा अंकलेश्वर। दूसरा स्थान है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है मेहसाना। दूसरा स्थान कौन सा है यहाँ पर? दूसरा स्थान है और इस स्थान का नाम है मेहसाना। तीसरा स्थान है, अगर नाम समझ में ना आए तो बता देना, मैं लिख दे रहा हूँ, ये नाम थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है। ये मेहसाना तो समझ में आ रहा है। ये तीसरा स्थान जो लिखा था यहाँ पर कलोल, नाम जरूर सुने होंगे, कलोल। चौथा स्थान यहाँ पर है कलोल लिखा है। जामनगर, जामनगर में रिलायंस इंडस्ट्रीज की तेल रिफाइनरी स्थित है, तो जामनगर ये रिलायंस की तेल रिफाइनरी है। कोयली ये कहाँ पर है? गुजरात में है और गुजरात में ही है खंबात की खाड़ी। गुजरात में ही कौन सा तेल क्षेत्र है? गुजरात में ही एक तेल क्षेत्र है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है खंबात की खाड़ी। जिसका नाम क्या है? इस तेल क्षेत्र का नाम है खंबात की खाड़ी तेल क्षेत्र। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो दूसरा तेल क्षेत्र हो गया गुजरात का तेल क्षेत्र। ठीक है, गुजरात क्षेत्र। गुजरात के बाद तीसरा जो है यह महाराष्ट्र का तेल क्षेत्र है। गुजरात के बाद महाराष्ट्र तेल क्षेत्र। ठीक है, महाराष्ट्र के तटीय क्षेत्र से भी खनिज तेल की प्राप्ति होती है। मैंने बहुत सारा कुछ लिख रखा है, एक एक से समझना, एक एक बात समझ में आपको आएगी। महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में यहाँ पर मुंबई शहर है, मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। मुंबई शहर अगर मैं पूछूं बताइएगा कौन से द्वीप पर स्थित है, तो आप कहेंगे सर मुंबई शहर सालसेट द्वीप पर स्थित है। कौन से द्वीप पर? सालसेट। यहाँ से महाराष्ट्र के मुंबई शहर से लगभग एक सौ छिहत्तर किलोमीटर, मुंबई शहर से लगभग एक सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर समुद्र में एक स्थान है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है मुंबई हाई।
ठीक है, तो महाराष्ट्र के मुंबई शहर से समुद्र में लगभग 176 किलोमीटर दूर एक स्थान की खोज की गई, मुंबई हाई। और ये जो मुंबई हाई है वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि भारत वर्तमान में सबसे ज्यादा खनिज तेल की प्राप्ति कहाँ से कर रहा है, तो आप कहेंगे वर्तमान में भारत सबसे ज्यादा खनिज तेल की प्राप्ति मुंबई हाई से कर रहा है। मुंबई हाई किसी राज्य में नहीं है, बल्कि इस पर महाराष्ट्र का अधिकार है और यह समुद्र में है। मुंबई शहर से 176 किलोमीटर दूर लगभग समुद्र में है। अब जब ये समुद्र में है तो सर इसकी खोज कैसे की गई, तो देखो सन 1976, याद कर लेना कितने दूर है, 176। कितने किलोमीटर दूर है समुद्र में, 176, सॉरी 176, यहाँ पर नौ और जोड़ लेना। तो 1976 में समुद्र सम्राट नामक एक जलयान था जिसका नाम था समुद्र सम्राट। तो 1976 में समुद्र सम्राट नामक जलयान से मुंबई हाई या मुंबई हाई को बॉम्बे हाई भी कहते हैं, मुंबई हाई या बॉम्बे हाई तेल क्षेत्र की क्या की गई, खोज की गई। और यहाँ से जो जो पेट्रोलियम निकलता है उस पेट्रोलियम में सल्फर नहीं पाया जाता है, गंधक नहीं पाया जाता है। ये सबसे बड़ी विशेषता है यहाँ की। ठीक है, तो कौन से जलयान से खनिज तेल की यानी मुंबई हाई या बॉम्बे हाई नामक स्थान की खोज की गई थी? समुद्र सम्राट नामक जलयान से 1976 में। ठीक है, मुंबई से लगभग 176 किलोमीटर दूर है। तो यह महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र हो गए। लेकिन इनके अलावा ऑथेंटिक किताबों में आपको यही तीन क्षेत्र लिखे मिलेंगे, लेकिन इनके अलावा कुछ और भी क्षेत्र हैं जहां पर नए खनिज तेल क्षेत्रों की खोज की गई। राजस्थान में एक जिला है जिसका नाम है बाड़मेर जिला। तो राजस्थान के बाड़मेर में से खनिज तेल की प्राप्ति हो रही है। यहाँ पर खनिज तेल क्षेत्रों का पता लगाया गया और यहाँ पर तीन खनिज तेल क्षेत्र हैं, जिनमें से एक बार बार आपसे एग्जामिनर पूछता है, मंगलम। मंगलम खनिज तेल क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? राजस्थान। राजस्थान के बाड़मेर जनपद में, राजस्थान के बाड़मेर, बाड़मेर में ऐश्वर्या, मंगलम एवं भाग्यम, ऐश्वर्या, मंगलम एवं भाग्यम खनिज तेल क्षेत्रों की खोज की गई है। किसकी खोज की गई है? ऐश्वर्या, मंगलम और भाग्यम खनिज तेल क्षेत्रों की खोज की गई है राजस्थान के बाड़मेर में। आंध्र प्रदेश का जो रावा तटीय क्षेत्र है, आंध्र प्रदेश के रावा तट, आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्र को रावा तट कहते हैं। आंध्र प्रदेश का रावा तटीय क्षेत्र खनिज तेल एवं प्राकृतिक गैस का प्राकृतिक गैस उत्पादक नवीन क्षेत्र है। मतलब आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्र से भी खनिज तेल और प्राकृतिक गैस के प्राप्त होने की संभावनाएं हैं। यह नया तेल क्षेत्र है। ठीक है, तो ये हो गई आज की एक बेहतरीन शानदार क्लास। और इस शानदार क्लास में अगर मैं आपसे बात करूं, इस शानदार क्लास में अगर मैं आपसे बात करूं, खनिज संसाधन में आपको पढ़ा रहा था और आज की इस क्लास में मैंने ईंधन खनिज, ईंधन खनिज जिसको हम जीवाश्म खनिज के नाम से भी जानते हैं, इसको हमने कंप्लीट किया।
कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, ये तीनों के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया। चूंकि बड़ा टॉपिक था, बहुत ज़्यादा समय लगता, इसलिए मैंने पहले से ही हाथ से लिख लिख लिया है और आराम से हमने एक एक पॉइंट को आपको समझा दिया है, है ना। I hope, उम्मीद है कि आपको लेक्चर समझ में आएगा। ठीक है, अभी ये वीडियो आपको रिकॉर्डेड मिल रहा है, आप भी समझ रहे हैं कि अभी छुट्टी चल रही है, होली का समय है, तो ज़रूर एक अपना प्यारा सा मैसेज ज़रूर डाल दिया करिएगा कि कैसी आपको क्लास लगी। ठीक है, और अगर कोई, चूंकि लाइव नहीं है हम लोग, अगर कोई आपका कमेंट भी हो, कोई आपको कंफ्यूजन भी हो तो आप पूछ लेना। ठीक है, क्योंकि जब मैं वापस आऊँगा, जब लाइव क्लास हम लोगों की वापस होने लगेगी तो उस कमेंट को मैं ले लूँगा और उस जो भी आपका डाउट रहेगा उस डाउट को हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे कि क्या आपको समस्या उसमें आ रही है। ठीक है, आज की क्लास को यहीं रखते हैं, धन्यवाद।